ओम स्रीगने साय नमह ओम नमो भगवते वासु देवाय नमह दोस्तों आज के वेडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि करकरासी वालों का एक सितम बरे 2020 का दिन कैसा बीतेगा मित्रों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें तो अब हम आगे बढ़ते हैं लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ एक सेप्टेम्बर दो हजार बीस के पंचांग के बारे में आज तिथी है चतुर दसी, नक्छत्र है धनिस्ठा, पक्छ है सुकल पक्छ, दिन है मंगल बारे, आज के दिन सुर्य उदे का समय है पांच बजी के उनसठ मिनट में, सुर्य अस्त का समय है छे बजी के 42 मिनट में, रितू है सरद, आज के दिन काल है बारह घंटे 42 मिनट 49 सेकेंड का, महिना है भादर पद, आज के दिन सुभ शमे सुरू होता है, 11 बज के 55 मिनट एम से 12 बज के 45 मिनट पी एम तक, असुभ काल सुरू होता है, 8 बज के 31 मिनट एम से 9 बज के 22 मिनट एम तक, राहु काल सुरू होता है, 3 बज के 31 मिनट पी एम से 5 बज के 6 मिनट पी एम तक, दिसा सूल है उत्तर दिसा की ओर, इस बेडियो के अंत में आज के दिन का भाग्यसाली रंग, भाग्यसाली अंक और उपाई है, तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रियास करें, लेकिन सबसे पहले इस बेडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके दामपत्ते जीबन आपके बैबाहिक जीबन के बारे में दोस्तों दामपत्ते जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय शामान ने तौर पे सही रहेगा आज से पहले अगर आपके जीबन साथी के शाथ आपका शमबन्ध खराब हो गया था कमजोर हो गया था तो आज के दिन अपने शमबन्ध को आप मजबूत करने का प्रयास करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले शमय के दौरान आपके दामपत्ते जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई शमस्या नहीं होगा वैसे अगर आपके कामकाज आपके काड़े अच्छत्र की बात करें तो कामकाज के दृष्टी कोन से आपका शमय शामानी है आजिके दिन अपने कामकाज में अपने काड़े अच्छत्र में अगर आप कोई पड़िवर्तन कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पड़िवर्तन करने से पहले आपको बिचार करना होगा क्योंकि जल्दिबाजी में अगर आप कोई फैसला करते हो तो आने वाले शमय के दोरान आपको पड़ेसानी का शामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के द्रिष्टी कौन से आपका शमय शामान ने तोर पे बहुत जियादा बिहतर और शानदार है दोस्तों आज के दिन आपके जीबन में अगर कोई पड़ेसानी कोई शमस्या रहता है तो उस पड़ेसानी में सबसे पहले आपके घर पड़ीबार के लोग आपकी शहायता करेंगे और घर बालों के सपोर्ट के वजह से आजी के दिन आपके घर पड़ी बार में आपके पड़ीवाडिक जीवन में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई शमस्यान ही होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आजी के दिन आपके लिए भाग्यसाली रंग, भाग्यसाली अंक और उपाई क्या है दोस्तों उपाई बहुत ही ज्यादा सामानी है आजी के दिन अपने शमय को बहतर और शांदार बनाने के लिए आप सुध सहद का प्रयोक करें, सुध सहद का सेबन करें, अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपके जीवन में कहीं कोई पड़ेसानी, कहीं कोई शमस्या नहीं होगा दोस्तों आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है काला और नीला, आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है वन यनी की एक, तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इस वेडियो को आप हर जगह सेयर कर दें, धन्यवाद जैसी आराम, राधे राधे